नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Gyanganga के इस YouTube चैनल पर। मैं डॉक्टर PAWAN TIWARI आज आप लोगों के सामने खास करके वर्णमाला से संबंधित इस महत्वपूर्ण क्लास के साथ मुखातिब हो रहा हूं। आपको पता है ये tet, c-tet, supper tet, इन सब को लेकर के वर्णमाला से संबंधित एक विशेष क्लास है और हम इसकी शुरुआत करेंगे। और क्लास की शुरुआत हम एकदम शुरुआती लेवल से लेकर के चलेंगे, आपको वहां से इस क्लास की शुरुआत करेंगे जहां से हिंदी की शुरुआत होती है, खास करके व्याकरण की शुरुआत होती है। आप जानते हैं जब हिंदी की शुरुआत होती है तो इस समय तो हम लोग फिलहाल व्याकरण पढ़ेंगे और वर्णमाला किसका पार्ट है? व्याकरण का पार्ट है। तो सबसे पहले हम यहीं से शुरुआत करेंगे और देखेंगे कि व्याकरण क्या है। व्याकरण से ही शुरुआत करेंगे आपकी। और आइए शुरू करते हैं इस क्लास को। तो सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। ध्यान दीजिएगा, एक शब्द है हिंदी में व्याकरण। व्याकरण की परिभाषा तो बचपन से ही आप पढ़ते आ रहे हैं। व्याकरण नियमों का वह समूह है जिसके माध्यम से किसी भाषा को हम शुद्ध रूप से लिखना, पढ़ना व बोलना सीखते हैं। तो व्याकरण वह है जिसके माध्यम से हम अपने विचारों की सहज तरीके से शुद्धता के पैमाने पर अभिव्यक्ति करते हैं। तो अगर व्याकरण की बात करें, यहां जो ये आपका व्याकरण शब्द है, अगर इसमें आपसे कभी पूछा जाए, जैसा कि बराबर पूछा जाता है, हालांकि मैं अभी तो आपको संधि तो पढ़ा नहीं रहा हूं, लेकिन अगर व्याकरण शब्द को आप तोड़ेंगे तो आपको इसमें यण संधि मिलेगी। अगर व्याकरण शब्द में संधि की बात करें तो कौन सी संधि मिलेगी? यण संधि मिलेगी। आपको पता होगा कि यण संधि का नियम है, अगर प्लस के पहले छोटी ई हो, आमतौर पर छोटी ई ही होता है, छोटा उ हो या फिर री हो, और इधर भिन्न स्वर हो, भिन्न स्वर हो, तो माना जाता है कि, माना क्या जाता है, आपका नियम है, ई बदल जाता है य में, उ बदल जाता है व में, और री बदल जाता है र में। यह सामान्य नियम है आपका किसका? यण संधि का।
तो ध्यान दीजिएगा, अगर किसी भी शब्द के बीच में य व र आएगा और जो शब्द टूटेंगे वो सार्थक होंगे, तो वहां पर यण संधि होगी। अब हमको यह देखना है, इसका मतलब बीच में अगर य आए, बीच में व आए, बीच में र आए तो यण संधि होगा। तो व्याकरण में बीच में क्या आ रहा है, यह आ रहा है। तो एक काम करिए, व्याकरण को ही तोड़ लीजिए। आइए इसको हम तोड़ करके देखते हैं दोस्तों। आधा व, आधा य, आ, आधा क, अ, आधा र, अ, आधा अड़ और अ। अब यहां ध्यान दीजिएगा बीच में क्या आ रहा है, ये देखिए यह आया है। यह का मतलब क्या हुआ, छोटी ई की मात्रा। तो ये देखिए छोटी ई की मात्रा है, और जो ये छोटी ई की मात्रा, यह माने छोटी ई की मात्रा बनेगा। तो छोटी ई की मात्रा, जब भी मात्राएं लगती हैं अपने पूर्ववर्ती वर्ण पर लगती हैं, माने व्यंजन पर लगेंगी, अपने पूर्ण पूर्ववर्ती वर्ण माने व्यंजन पर लगेंगी। तो ई की मात्रा हम किस पर देंगे, व पर, तो वी बना। और इधर आपका बचा क्या है, आ, क, र और अड़। विधन आकरण बन गया। अगर आप चाहें तो इसको भी तोड़ सकते हैं, जरा देखिए, आधा व छोटी ई आ, आधा क अ, आधा र अ, आधा अड़ और अ। अब आप एक चीज देखिए कि ई किसमें बदलेगा, आधा य में। तो हम यहां आधा व लिख सकते हैं क्योंकि इसके बाद स्वर तो आया नहीं, और ये आपका क्या है, आधा य। आधा य में जब आ मिलाएंगे तो क्या बनेगा, व्या। क में य मिलाएंगे तो पूरा क बनेगा, और आधा र में य मिलाएंगे तो पूरा र बनेगा, और आधा अड़ा में य मिलाएंगे तो पूरा अड़ा बन जाएगा। इसी को क्या कहा जाता है, यण संधि कहा जाता है। तो यहां पर अब बीधन आकरण, और ये देखिए पूरा का पूरा हमने इधर से इसको तोड़ा और इधर से भी हमने इसको जोड़ करके आपको दिखा दिया। तो इसमें आपकी संधि कौन सी है, यण संधि है दोस्तों। ठीक, तो आइए अब हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले व्याकरण की परिभाषा पर बात कर लेते हैं। ठीक, व्याकरण।
तो परिभाषा पर अगर बात करें, व्याकरण नियमों का, व्याकरण नियमों का वह समूह है जिसके माध्यम से हम किसी भाषा को शुद्ध रूप से लिखना, पढ़ना व बोलना सीखते हैं। यह तो व्याकरण की परिभाषा हो गई, लेकिन आपको मैं बताना चाहूंगा कि जब से हिंदी की परीक्षा हो रही है कभी व्याकरण की परिभाषा पूछी नहीं गई है किसी भी स्तर पर। तो एक बार हमारे सभी मित्र इस क्लास को शेयर भी करें जबरदस्त तरीके से। बहुत बहुत स्वागत है सभी दोस्तों का। तो अब हम लोग जिस मुद्दे पर बात करने वाले हैं वो व्याकरण के अंग पर बात करेंगे। तो सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सरीन फारूकी जी बहुत बहुत स्वागत है, गुड इवनिंग। प्रिया तिवारी जी आपका भी स्वागत है। सविता बौद्ध जी, लंकापति रावण जी, अनमोल जी, सुमन चौहान जी, सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों, चूंकि क्लास की शुरुआत कर चुके हैं और यहीं से आपकी हिंदी की शुरुआत भी हो रही है व्याकरण की। तो ध्यान दीजिएगा, आपसे एक प्रश्न पूछा जाता है कि व्याकरण के कितने अंग होते हैं, और ये अब इसी मुद्दे पर हम बात करेंगे। व्याकरण के अंग। तो ध्यान दीजिएगा, व्याकरण के तीन अंग होते हैं।
व्याकरण के तीन अंग होते हैं। कौन कौन से? नंबर वन वर्ण, नंबर टू शब्द और नंबर थ्री वाक्य। और इन सब के बीच में तारतम्यता है, इन सब के बीच में इंटरडिपेंडेंस रिलेशनशिप है, अन्योन्याश्रित संबंध जिसे आप कहते हैं। अगर किसी बच्चे को वर्ण का ज्ञान नहीं होगा तो उसे शब्द का भी ज्ञान नहीं होगा। इसका मतलब सबसे मैंडेटरी कंडीशन है कि उसको वर्ण का ज्ञान हो। अगर वर्ण का ज्ञान होगा तभी उसे शब्द का ज्ञान होगा, और अगर शब्द का ज्ञान होगा तभी उसे वाक्य का ज्ञान होगा। इसका मतलब वह शुरुआत कहां से करेगा? वर्ण से, और वर्ण के बाद फिर शब्द में आएगा, और शब्द के बाद फिर वाक्य में आएगा। तो मुझे एक बात बताइए, जब हम लोग छोटे छोटे थे या जब हम पैदा हुए थे या कोई भी बच्चा जब पैदा होता है तो क्या वह तुरंत लिखना शुरू कर देता है? कभी नहीं। पहले तो बोलता ही है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी भाषा की शुरुआत होगी बोलने से होगी, लिखने से नहीं। जबकि शब्द और वाक्य सब लिखित इकाइयां हैं, लिखित चीजें हैं। और लिखित इसलिए है व्याकरण का क्योंकि आपको पता होगा कोई भी बोली साहित्य के क्षेत्र में नहीं आती। बोली तभी साहित्यिक रूप अख्तियार करती है, भाषा तभी बनती है जब उसमें साहित्य की रचना होती है। जैसे अवधी बोली थी, जब अवधी में पद्मावत लिखा गया, अवधी में रामचरितमानस लिखा गया, तमाम साहित्यिक कृतियां लिखी गई, सूफी काव्य लिखे गए, तो अवधी भाषा बन गई, प्रतिष्ठित भाषा बन गई। ब्रज पहले बोली थी, लेकिन ब्रज में भी जब साहित्यिक रचनाएं लिखी जाने लगी, तमाम साहित्य की सर्जना हुई, तो ब्रज भी क्या बन गई? भाषा बन गई। खड़ी बोली पहले बोली थी, जब उसमें महाकाव्य आदि लिखे गए, गद्य आदि का लेखन कार्य शुरू हुआ, तो वह भी भाषा बन गई। तो बोली तभी भाषा बन सकती है जो अब जब वह अपनी सीमाओं का अतिक्रमण करे और उसका प्रभाव दूर दूर तक फैल जाए। और सीमाओं का अतिक्रमण कोई बोली तभी कर सकती है जब उसका एक साहित्यिक स्वरूप हो, जब उसकी अपनी एक लिपि हो, जब उसका अपना एक नियमबद्ध उसकी एक व्यवस्था हो, तभी वह ऐसा कर सकती है।
तो दोस्तों आपको पता होगा कि जब बच्चा पैदा होता है तो छह स्टेप में बोलना सीखता है। हम सबसे पहले उसी पर बात करेंगे कि जब बच्चा पैदा होता है तो किन किन क्रियाकलापों से होकर के गुजरता है। इसका मतलब एक चीज तो तय है कि अभी हमको मौखिक रूप पर ही बात करना है, वर्ण, शब्द और वाक्य बहुत बाद में आने वाले हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है सभी का। रामचरितमानस की जो अवधी भाषा है वह शुद्ध साहित्यिक अवधि है और अवधी भाषा जो पद्मावत की है वो ठेठ अवधि है। तो सामान्य सी बात है, रामचरितमानस की अवधि में आप देखिए अवधि का उत्कृष्ट रूप हमें देखने को मिलता है, और जबकि उनकी भाषा जो है ठेठ अवधि है, एकदम देहाती शब्दों का प्रयोग हुआ है। ये तो दूसरी बात हो गई। खैर यहां उसकी बात नहीं हो रही है, यहां फिलहाल हम लोग व्याकरण के मुद्दे पर बात कर रहे हैं। जब आगे हम लोग बात करेंगे तो देखिएगा। और तो दोस्तों सबसे पहले हम शुरू करेंगे। इसका मतलब यह हुआ कि बच्चा जब पैदा होता है तो उसकी शुरुआत होती है कहां से? बोलने से। और जब बोलने से शुरुआत होगी तो इसका मतलब ध्वनि से शुरुआत होगी। तो बच्चा सबसे पहले जब पैदा होता है तो वह छह स्टेप में बोलना सीखता है। वो कौन कौन से हैं जरा देखिएगा। रोना, बड़बड़ाना, सुनना, बोलना, अनुकरण करना और अर्जन करना। जब बच्चा पैदा होता है तो रोता है। रोता इसलिए है क्योंकि जब पहले तो मां के कोख में रहता है, पेट में रहता है, तो वहां का एटमॉस्फेयर दूसरा होता है, वातावरण दूसरा होता है, और वहां वो बड़ी कोमलता की अनुभूति करता है। जब वो सीधे आता है इस संसार में, मां की कोख से बाहर आता है, तो वह बाहरी वातावरण के साथ सामंजस्य स्थापित नहीं कर पाता है, इसलिए रोता है। आप उसको गद्दे पर लिटा देंगे, कहीं भी लिटा देंगे, तो वो कोमलता उसे अख्तियार नहीं होगी जो अपने मां के पेट में कोमलता को एहसास किया रहेगा, देखा रहेगा, महसूस किया रहेगा।
तो जब उसको बाहर लिटा दिया जाता है तो उसके बाद थोड़ी देर के बाद, काफी देर तक वह वातावरण के साथ एडजस्ट नहीं कर पाता है, लेकिन धीरे धीरे जब उसका शरीर वातावरण के साथ एडजस्ट हो जाता है, स्थितियां परिस्थितियां अनुकूल हो जाती हैं, तब बच्चा रोना बंद कर देता है। तब वो बड़बड़ाने लगता है, उसके होठ फड़फड़ाने लगते हैं। और जब बच्चे के होठ फड़फड़ाने लगते हैं तो माँ बाप कहते हैं कि बेटा हमारा भगवान से बात कर रहा है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है, भगवान से बात नहीं करता। जब भगवान ने ओठ दिया है तो फड़फड़ाएगा ही, बुदबुदाता रहता है, कुछ न कुछ बोलता रहता है और वो खुद नहीं जानता क्या बोल रहा है। और तो दूसरी स्टेप क्या है, बच्चा बड़बड़ाता है दोस्तों, बड़बड़ाएगा, रोने के बाद बड़बड़ाएगा। तीसरी स्टेप में वह अपने आप आसपास की गतिविधियों को महसूस करना शुरू कर देता है, सुनने की कोशिश करने लगता है, उसके कान खड़े होने लगते हैं। आपने कभी एहसास किया होगा, कोई बच्चा हो, लेटा हुआ हो, उसके बगल में कोई चीज गिर जाए, कोई ऐसी ध्वनि हो, तेज ध्वनि हो, उसके कान अपने आप ऐसे ऐसे करने लगते हैं। उसकी श्रवणेंद्रियां उन चीजों को सुनने के लिए प्रयासरत हो जाती हैं। तो बच्चा सुनने की कोशिश करता है और जिन चीजों को वह सुनेगा उसे फिर बोलने की कोशिश करता है। मान लीजिए कि बच्चे के आसपास के वातावरण में भाई हैं, बहन हैं, पिता हैं, माता हैं, ये सभी लोग कुछ न कुछ शब्द तो बोलते ही रहते होंगे। मान लीजिए भाई जो है वो बार बार जो है कह रहा है मम्मी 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 शब्द बोल रहा है और मम्मी शब्द इसके कानों में पड़ रहा है, तो बच्चा जब थोड़ा सा और मजबूत होगा, जब उसकी श्रवणेंद्रियां काफी मजबूत हो जाएंगी और जब उसकी वागेंद्रियां भी थोड़ी बहुत बेहतर होंगी, तो बच्चा उसे बोलने की कोशिश करेगा। तो बोलने की कोशिश करेगा, शुद्ध नहीं बोलेगा दोस्तों। तो मान लीजिए इसने मम्मी शब्द सुना तो मम्मी तो बोल नहीं पाएगा, अभी इतनी मजबूत तो हुई नहीं है, तो ये मम मम बोलेगा, मम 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 ऐसा करेगा। और फिर एक स्थिति ऐसी आएगी जब बोलते बोलते उसकी वागेंद्रियां इतनी मजबूत हो जाएंगी कि जिन शब्दों को वो सुनेगा डायरेक्ट उसी तरह से बोलेगा। तो एक समय आएगा जब मम्मी सुन करके बच्चा मम्मी बोलने लगेगा, मम्मी सुना और मम्मी बोला। इसी को कहा जाता है अनुकरण करना, इमिटेशन करना।
यहां बच्चा अनुकरण करेगा। मम्मी शब्द को उसने सुना है तो मम्मी शब्द को वह बोल रहा है, इसी को अनुकरण कहा जाता है। और जानते हैं जब बार बार ये मम्मी शब्द का अनुकरण करेगा, बोलेगा, तो ये शब्द इस बच्चे को याद हो जाएगा, और जब याद हो जाएगा तो उसकी, इसी को कहा जाता है अर्जित। तो बच्चा मम्मी शब्द को क्या कर लिया? संग्रहित कर लिया। क्या कर लिया? संग्रहित कर लिया। मम्मी शब्द को इसने अर्जित कर लिया दोस्तों। अब जरा ध्यान दीजिएगा, अर्जन क्या है? सीखी गई भाषा या शब्दों को व्यवहारिक रूप से प्रयोग करना ही अर्जन कहलाता है। एक दिन मम्मी उधर से चली आ रही थी, बच्चा मम्मी को देखा, उसके मुंह से निकल गया मम्मी, और मम्मी ने आकर के बच्चे को गोद में उठा लिया। मम्मी को देख करके मम्मी शब्द का प्रयोग उसने किया व्यवहारिक जीवन में, और मम्मी को देख करके मम्मी शब्द का प्रयोग किया, उसका अनुकरण किया उसने। और जानते हैं अनुकरण के बाद की स्थिति है, मम्मी शब्द तो इसके पास अर्जित है ना, यह इसके डिक्शनरी में है, यह इसके मस्तिष्क में संग्रहित हो गया है शब्द, और इस संग्रहित किए गए शब्द को वो क्या कर रहा है, मम्मी को देख करके बोल रहा है। तो सीखी गई भाषा को उसी रूप में प्रयोग करना जिसके लिए आपने सीखा है, वो क्या कहलाता है? अर्जन कहलाता है। इसका मतलब सीखी गई भाषा को व्यवहारिक रूप से प्रयोग करना ही अर्जन कहा जाता है। तो ये आपने देखा कि बच्चा बोलना सीख लिया। अर्जन का मतलब सीखी गई भाषा को व्यवहारिक रूप से बोलना। तो बच्चा सबसे पहले रोया, रोने के बाद बड़बड़ाया, बड़बड़ाने के बाद सुनने की चेष्टा किया, सुनने के बाद बोलने की कोशिश किया, और एक समय ऐसा आया जब वह नकल करने में महारथी हो गया, सीखे गए शब्दों को ज्यों का त्यों बोलने लगा, और उसके बाद उसके पास वो शब्द भंडार हो गया और उसने उसे व्यवहारिक रूप से प्रयोग करना शुरू कर दिया। इसी को क्या कहा जाता है? अर्जन कहा जाता है। तो ये छह स्टेप में बच्चा भाषा बोलना सीखता है। आपको पता होगा दोस्तों कि जब बच्चे छोटी उम्र में होते हैं, उतने ज्यादा परिपक्व नहीं होते हैं, तो वो टेलीग्राफिक स्पीच बोलते हैं, तार भाषा जिसे आप कहते हैं। दो शब्दों में अपने विचारों को व्यक्त करते हैं। जिसे मान लीजिए बच्चा पापा को देखा बच्चे ने, तो उसने कहा पापा टाफी। केवल दो शब्द में अपने विचारों की अभिव्यक्ति करना क्या कहलाता है? तार भाषा कहलाता है, या आप कह सकते हैं इसे टेलीग्राफिक स्पीच। तो चाहे वो तो दोनों शब्द संज्ञा होंगे, चाहे विशेषण होंगे, एक क्रिया एक संज्ञा होगी, कुछ भी हो सकता है। जैसे बच्चे ने कह दिया दीदी अच्छी, दीदी अच्छी लग रही थी, कह दिया दीदी अच्छी, तो दीदी को अच्छी कह दिया, तो दीदी ने भाई टाफी ओफी दिया था, कोई बात थी, तो बच्चे को अच्छी लगी, तो दीदी अच्छी कह दिया। तो दो शब्दों में अपने विचारों का व्यक्त किया। भैया गंदा, तो माने भैया गंदा है, दो शब्दों में अपने विचारों की अभिव्यक्ति कर दिया।
मम्मी दुद्धू भूखा है बेचारा, मम्मी से कह रहा है, केवल दो शब्दों में बोल दिया कि मम्मी मुझे दूध की जरूरत है। तो यह कहलाता है टेलीग्राफिक स्पीच। और आप जानते हैं कि बच्चा सबसे पहले टूटे फूटे शब्दों में ही अपने विचारों की अभिव्यक्ति करना सीखता है। तो यहां तक तो आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी, मुझे लगता है। एक बार कमेंट करके मुझे बताइएगा, फिर मैं आगे बढ़ता हूं। बहुत बहुत स्वागत है छोटकू यादव जी, बहुत बहुत स्वागत है। अंतिमा यादव जी, शिवम पांडे जी, सबका बहुत बहुत स्वागत है। सरिता कुमारी जी, नीरज यादव जी, सबका स्वागत है। रागिनी जी, एक बार दोस्तों इस क्लास को जबरदस्त तरीके से आप सभी मित्र हमारे शेयर जरूर करें, क्लास को सार्थक बनाइए और जितने मित्र हमारे देख रहे हैं इस क्लास को शेयर भी जरूर करिए दोस्तों। तो आइए आगे बात करते हैं। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, चलिए ठीक। अब ध्यान दीजिएगा, तो इसका मतलब यह हुआ कि बच्चा सबसे पहले क्या करना सीखता है दोस्तों, बोलना सीखता है। इसलिए हम इसकी शुरुआत करेंगे ध्वनि शब्द से। तो ध्यान रखिए, यहीं से आपकी शुरुआत मैं करने चल रहा हूं ध्वनि से। ध्वनि, हिंदी में एक शब्द है ध्वनि। ध्वनि को हम स्वन भी कहते हैं और ध्यान दीजिएगा इसे हम फोन भी कहते हैं, अंग्रेजी में इसे फोन कहते हैं। तो ध्वनि का, ध्वनि शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है आवाज। आप चाहें तो साउंड कह लीजिए। ध्वनि को ध्वनि को संस्कृत भाषा में स्वन कहते हैं। क्या कहते हैं? स्वन। ध्यान दीजिएगा, ध्वनि शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख आचार्य आनंदवर्धन के ग्रंथ ध्वन्यालोक में मिलता है। आचार्य आनंदवर्धन को ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तक माना जाता है। आचार्य आनंदवर्धन को ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तक माना जाता है। आइए आगे बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा। ध्वनि आब्लिक स्वन, ध्वनि आब्लिक स्वन को भाषा या वाक्य, भाषा या वाक्य की सबसे छोटी मौखिक इकाई, कैसी इकाई? मौखिक इकाई माना जाता है।
तो अगर आपसे कभी पूछा जाए कि भाषा की सबसे छोटी मौखिक इकाई किसे कहते हैं तो आपका जवाब होगा ध्वनि या स्वन। ठीक, तो ध्वनि का मतलब क्या होता है? आवाज। ये मौखिक इकाई है, ध्यान रखिएगा, लिखित नहीं है। अभी लिखित रूप से हम लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं, वाक्य भी बोले जा रहे हैं तो लिखित रूप से नहीं है, केवल मौखिक रूप से ही है। और ध्वनियां बोली जा रही हैं, भाषा बोली जा रही है, तो ये सब केवल और केवल मौखिक रूप से है। तो भाषा या वाक्य की सबसे छोटी मौखिक इकाई किसे कहते हैं दोस्तों? ध्वनि या स्वन को कहते हैं, यह ध्यान रखिएगा। अभी हम आगे और अन्य मुद्दों पर भी बात करेंगे, तो अभी इतनी चीजें आपके सामने क्लियर हो गई होंगी। हाँ, बहुत बढ़िया। तो ये मैं मौखिक इकाई की बात कर रहा हूं। आइए आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर। उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर ध्वनियां दो प्रकार की होती हैं। उत्पत्ति के आधार पर ध्वनियां कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की होती हैं। नंबर वन स्वर ध्वनि और नंबर टू व्यंजन। सबसे पहले बात करेंगे स्वर ध्वनि पर। स्वर ध्वनि, जिन ध्वनियों का उच्चारण स्वतः होता है स्वर ध्वनि कहलाती हैं। देखिए, लिखने की कोई बात नहीं हो रही, केवल बोलने की बात हो रही, इसलिए यहां जैसे कुछ नहीं लिखूंगा। अब ये मौखिक इकाई है। दूसरा है व्यंजन ध्वनि। जिन ध्वनियों का उच्चारण जिन ध्वनियों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से न होकर न होकर किसी स्वर की सहायता से होता है, किसी स्वर की सहायता से होता है, व्यंजन ध्वनि कहलाती है, कहलाती हैं। इसका मतलब अभी हम केवल और केवल दो चीजों पर बात कर रहे हैं। एक तो ये कि जब हम मुंह से बोलते हैं तो व्यंजनों का उच्चारण जब भी करते हैं तो स्वरों के साथ होता है, बिना स्वरों की मदद के व्यंजनों का उच्चारण हो नहीं सकता है। और जब हम मुंह से स्वरों का उच्चारण करते हैं तो वो स्वतः कर लेते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। यहां तक हमने ध्वनि के बारे में बात किया और अब हम एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर बात करने चल रहे हैं, ध्वनि के बाद की चीजों पर। हाँ बिल्कुल, बहुत बढ़िया प्रिया तिवारी जी। आइए अब आगे की बात पर बात करेंगे। एक चीज बताइए, ध्वनि के बारे में तो हमने बात कर लिया। जब बच्चा पैदा होता है और लिखने की शुरुआत करता है तो लिखने की शुरुआत वह किससे करता है? जब लिखेगा तो आड़ी तिरछी रेखाएं खींचेगा, चित्र बनाएगा, और एक समय ऐसा आएगा चित्र बनाते बनाते धीरे धीरे सुडौल बनाना सीख जाएगा। जैसे जैसे उसके हाथों की अंगुलियों में मजबूती आएगी वैसे वैसे वह क्या करेगा, सही तरीके से रेखाओं को खींचने लगेगा। और एक वक्त ऐसा आएगा जब वो सही तरीके से वर्णों को लिख पाएगा। जब हम लोग छोटे छोटे थे तो क्या अगर हमारे मम्मी पापा ने हमसे कहा कि बेटा क लिख करके दिखाओ तो हमने तुरंत क लिख करके दिखा दिया था? नहीं, हमने बहुत प्रयास किया होगा, तमाम तरह से हम लोगों ने ध्वनियों को लिखने की कोशिश किया होगा, आड़ी तिरछी रेखाएं खींचे होंगे होंगे, तब उसके बाद कहीं जा करके हम लोगों ने वर्णों को लिख पाने में कामयाबी पाई होगी। तो आज हम ये देखते हैं कि जो एक्सपेरिमेंट किए गए, खास करके ध्वनियों को लिखने के क्षेत्र में जो आड़ी तिरछी ये रेखाएं खींची गई, इनको क्या कहा जाता है।
और इस तरह की स्थिति को हम किस रूप में ले सकते हैं, क्योंकि यहां से आपसे एक प्रश्न भी पूछा जाता है। तो अब हम जिस बात पर चर्चा करने चल रहे हैं, ध्वनि के बाद बात करेंगे लेखिम पर। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों दोस्तों लेखिम के बारे में। अब एक शब्द है और उस शब्द का नाम है लेखिम। लेखिम को अंग्रेजी में कहते हैं ग्राफिम। ग्राफिम माने ग्राफ करना, ग्राफ, ग्राफ खींचना। तो ग्राफ का मतलब क्या होता है? चित्र, चित्र बनाना। तो यहीं से शुरुआत होती है हमारे ध्वनियों के लेखन की। तो अब एक चीज ध्यान रखिएगा, जब लेखिम की हम बात करेंगे तो इस पे दो तीन चीजें हमें समझनी होंगी। आपको पता होगा कि जो हमारी सैंधव लिपि थी वह चित्रात्मक लिपि थी, जबकि इसके बाद जो लिपियां आई, ब्राह्मी लिपि आई या देवनागरी लिपि आई, ये सब प्रतीकात्मक लिपि थी, सांकेतिक लिपियां थी। तो इसमें हम वर्णों को संकेतों के माध्यम से लिख देते थे, वर्ण संकेत इसमें हम लिखते थे। लेकिन पहली जो हमारी लिपि आई वह चित्रात्मक लिपि थी। सैंधव लिपि से कैसे देवनागरी लिपि तक का हम लोगों ने सफर तय किया, सबसे पहले तो हम इसी पे जान लेते हैं। मैं आपको यहां दिखाता हूं, आप अभी इसको लिखेंगे नहीं, अभी मैं लिखवाऊंगा आगे। ये देखिए, हमने लिख दिया सैंधव लिपि और ये हमने लिख दिया यहां पर ब्राह्मी लिपि और यहां हमने लिख दिया देवनागरी लिपि। ये तीन लिपियां हमने यहां पर लिख दिया है। सैंधव लिपि आपकी चित्रात्मक लिपि थी। कैसी लिपि थी? चित्रात्मक लिपि थी। मैं आपको एक उदाहरण दिखाता हूं सैंधव लिपि का। ये देखिए दोस्तों, ये जो है ये सैंधव लिपि का क है। आपको पता होगा कि ये जो स्वास्तिक का चिन्ह है ये समय चक्र का प्रतीक है।
और जो लोग समय के साथ, समय अपनी धुरी पर अहर्निश चल रहा है, और जो लोग समय के साथ कर्मशील रहते हैं उन्हीं का शुभ होता है और उन्हीं के साथ लाभ रहता है। पहले के जमाने में जो ध्वनियों को बनाया गया, सांकेतिक लिपियों को, ये इसी आधार पर बनाया गया। जिन शब्दों को हम प्रयोग करते थे, जैसे उसको हम जिस नाम से पुकारते थे, उसी के पहले ध्वनि को हमने उस रूप में ले लिया। तो चूंकि ये कर्मशील ध्वनि थी और कर्मशील शब्द था, तो इसी कर्मशील में जो क ध्वनि थी पहले थी, और इसलिए सैंधव लिपि का इसे क मान लिया गया, क्योंकि ये कर्म की का प्रतीक है कि अहर्निश कर्म करते रहिए, और अगर आप कर्म करते रहे तो शुभ और लाभ दोनों आपके साथ रहेगा। आइए जरा आगे देखते हैं। ये देखिए कैसे बदलाव हो रहा है। और ये देखिए, ये ब्राह्मी लिपि का आपका क है। किसका क है? ब्राह्मी लिपि का क है, ब्राह्मी लिपि का। और यहां से देखिए कैसे बदलाव हो रहे हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। और ये देखिए, ये कौन सा क है? देवनागरी लिपि का क है। मुझे यह बताइए कि जो एक्सपेरिमेंट हुए यहां से यहां तक, सैंधव लिपि और ब्राह्मी लिपि और ब्राह्मी लिपि से देवनागरी लिपि, अगर आपसे कोई पूछे कि इन तीनों लिपियों के बीच में जो ये एक्सपेरिमेंट हुए हैं, यहां से लेकर यहां तक और फिर उसके बाद यहां से लेकर के यहां तक जो एक्सपेरिमेंट हुए हैं, इन एक्सपेरिमेंट्स को क्या कहा जाएगा? तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जो ये सब लिखा जा रहा है यही क्या है आपका लेखिम है, और यहां ये क्या है आपका लेखिम है। ठीक, तो ये एक्सपेरिमेंट जो किए गए हैं इन्हीं को हम किसके रूप में लेते हैं? लेखिम के रूप में लेते हैं। आइए आगे बात करते हैं। तो अब इतना आपने समझ लिया होगा, अब हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे आगे के चीजों पर। तो लेखिम का मतलब क्या होगा इस पर पहले बात कर लेते हैं। लेखिम माने ग्राफिम।
देखिएगा, ध्वनियों के ध्वनियों के लेखन प्रयास को, ध्वनियों के लेखन प्रयास को लेखिम कहते हैं। इसे लिपि के पहले की प्रयोगात्मक अवस्था भी कहा जाता है। लेखिम को सामान्य व्याकरण में अमानक वर्ण भी कहते हैं। इसको हम अमानक वर्ण के नाम से भी जानते हैं। जैसे अब एक चीज यहां मैं आपको दिखा देना चाहूंगा, मान लीजिए यहां हम उदाहरण पर बात कर लेते हैं, तो एक तरफ हम देखेंगे लेखिम और एक तरफ देखेंगे वर्ण, दोनों में अंतर क्या है? तो आइए आगे बात करते हैं। एक तरफ दोस्तों हम लिखेंगे लेखिम या अमानक वर्ण और एक तरफ हम लिखेंगे वर्ण। आप कह सकते हैं इन दोनों के अंतर को हम देखेंगे। आपको याद होगा हमारे पहले के समय में ये देखिए, ये पहले का अ है, इसे हम लेखिम के अंतर्गत लेते हैं या इसको अमानक वर्ण कहते हैं। और आज अ हम लोग कैसे बनाते हैं? ऐसे बनाते हैं। इधर देखिए, पहले हम लोग ख ऐसे बनाते थे और आज ख कैसे बनाते हैं? ऐसे बनाते हैं। पहले हम लोग अड़ ऐसे लिखते थे और आज अड़ कैसे लिखते हैं? ऐसे लिखते हैं। पहले हम झ ऐसे लिखते थे, झ ऐसे लिखते थे और आज कैसे लिखते हैं? ऐसे लिखते हैं। पहले हम लोग भ ऐसे लिखते थे, शिरोरेखा के नीचे इसका इस्तेमाल करते थे और आज भ ऐसे लिखते हैं। पहले हम लोग ल ऐसे बनाते थे, आज ल ऐसे बनाते हैं। गिनतियां जरा देखिए, एक दो तीन, ये सब गिनतियां पहले हमारे यहां थी, आज ये अमानक वर्ण बन गई हैं। अंतरराष्ट्रीय अर्थ स्तर पर आपका ये एक दो तीन चार है कि आप इसको एक दो तीन चार पढ़िए और लिखिए वन टू थ्री फोर, एक दो तीन। अब एक बात बताइए, यहां जितनी चीजें हैं ये सब अमानक वर्ण की श्रेणी में आएंगी कि नहीं आएंगी? एक बार हमें कमेंट करके हमारे सभी दोस्त बताएंगे कि क्या आप समझ गए हैं कि नहीं समझ गए हैं। बहुत बहुत स्वागत है सभी दोस्तों का। तो एक बार दोस्तों कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आप चीजों को समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पाए हैं, तो फिर हम आगे की तरफ बढ़ें। यहां से आपके c-tet की परीक्षा में भी अगर प्रश्न पूछा जाएगा तो आप कर पाएंगे। चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, और अब हम लोग बात करेंगे वर्ण के बारे में। इसका मतलब वर्ण के बारे में बात करेंगे तो अब स्वनिम के बारे में बात करेंगे, और कल की क्लास में हम लोग स्वनिम के बारे में चर्चा करेंगे और देखेंगे कि स्वनिम को किस प्रकार से वर्ण कहा जाता है। तो कल की आपकी क्लास मोस्ट इंटरेस्टिंग क्लास होगी, बहुत ही शानदार क्लास आपकी होगी। तो कल आप लोग जुड़िएगा इसी समय पर। और ये चूंकि DEMO क्लास है तभी तीन चार दिन आपकी ये क्लासेस चलेंगी, तो क्लास का आनंद लीजिए, फिर देखा जाएगा जो होगा। तो अभी फिलहाल आप सभी मित्र हमारे लगातार हमारे साथ जुड़े रहें, बने रहें। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी मित्रों को। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, कल की क्लास में इसके आगे की चीजों पर हम लोग बात करेंगे। Thank you so much, that's all.